नमस्कार, लीड इंडिया में आपका स्वागत है। IPL के तेरहवें सीजन के नौवें मैच में Rajasthan Royals ने लीग का सबसे बड़ा target चेज किया। पंजाब के 224 रन के target का पीछा करते हुए Rajasthan ने 226 रन बनाकर चार विकेट से मैच जीत लिया। जीत के हीरो Rahul Tewatia तिरपन रहे। Rajasthan को जीत के लिए 18 बॉल पर इक्यावन रन चाहिए थे, तभी उन्होंने Sheldon Cottrell के एक ओवर में पांच छक्के लगाकर मैच पलट दिया। इससे पहले Rajasthan ने ही 2008 में Deccan Chargers के खिलाफ 215 रन का target चेज करते हुए 217 रन बनाए थे। Rahul Tewatia की शुरुआत बहुत ही धीमी रही। शुरुआती 19 बॉल पर उन्होंने सिर्फ 8 रन ही बनाए थे। इसके बाद Tewatia ने धमाकेदार पारी खेलते हुए अगली 12 बॉल पर 45 रन जोड़े। इसमें सात छक्के भी शामिल हैं। IPL इतिहास में पहली बार एक पारी के आखिरी पांच ओवर में छियासी रन बने। Rajasthan ने सैंतीस बॉल पर यह रन बनाए। इससे पहले 2012 में चेन्नई सुपर किंग्स ने रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के खिलाफ 77 रन बनाए थे। Rajasthan की टीम ने 19.3 ओवर में 6 विकेट पर 226 रन बनाए। Rajasthan की शुरुआत खराब रही थी। जोस बटलर चार रन बनाकर Sheldon Cottrell का शिकार बने। इसके बाद कप्तान स्टीव स्मिथ और संजू सैमसन ने पारी को आगे बढ़ाया। स्मिथ ने 27 बॉल पर 50 रन बनाए। उसके बाद संजू सैमसन ने 42 बॉल पर पिचासी रन की पारी खेली। सैमसन ने अपनी पारी में सात छक्के लगाए। सैमसन को मैन ऑफ द मैच भी चुना गया। Rajasthan की पारी में कुल 18 छक्के लगे। पंजाब की ओर से मोहम्मद शमी को तीन विकेट, जबकि अश्विन, नीशम और कॉटरेल को एक एक विकेट मिला।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें।